आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। निम्नलिखित फलनों का x के सापेक्ष अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए। और हमें फलन दिया है b tan इनवर्स x बटे में a plus tan inverse x बटे में a, और दूसरा दिया है sin इनवर्स x का whole square minus cos inverse x का होल स्क्वायर। तो देखिए, सबसे पहले मैं पहला भाग हल करता हूँ। इसको मैं मान लेता हूँ, माना y बराबर b tan इनवर्स और ये क्या है आपका x बटे में a plus tan inverse x बटे में a। अब देखिए, हमारे पास जो tan इनवर्स x के अवकलन का सूत्र होता है वो क्या होता है, d बटे में dx, tan इनवर्स x के अवकलन का क्या सूत्र होता है, वो होता है हमारे पास one plus one upon one plus x square. D बटे में dx tan इनवर्स x का सूत्र होता है हमारे पास एक बटे में एक प्लस एक्स स्क्वायर। ये सूत्र जब हम यहाँ लगाएंगे तो हम यहाँ क्या करेंगे, सबसे पहले तो अवकलन करते हैं। तो अवकलन से, अवकलन से क्या आ जाएगा यहाँ पर, d y by d x आएगा, ठीक है। और b तो कांस्टेंट है, उसका तो होगा नहीं। और देखिए tan इनवर्स और ये पूरा एक तरह से x माना जाएगा। जब ये पूरा हम x मानेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक बटे में एक प्लस और x की जगह पे क्या है, x बटे में a plus tan inverse x बटे में a, इस पूरे का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा। और जिसको हमने x माना है उसका फिर एक बार और होगा अवकलन, यानी कि हमने इस पूरे को ही तो x माना है, तो x बटे में a plus tan inverse x बटे में a का एक बार और होगा अवकलन, ठीक है। ये होता है जिसको हम कहते हैं चेन का नियम, यानी एक चेन बनती जाती है, ठीक है। तो d y by d x क्या हो जाता है, इसको हिंदी में हम उत्तरोत्तर अवकलन भी बोलते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, b और बटे में कितना आएगा, एक प्लस x बटे में a plus tan inverse x बटे में a, इस पूरे का क्या है, होल स्क्वायर है, ठीक है। और देखिए x बटे a का अवकलन कितना होगा, x बटे a का अवकलन होगा एक बटे में a प्लस ये देखिए tan इनवर्स x का अवकलन होगा, तो tan इनवर्स x की जगह पे क्या है यहाँ पर, x बटे में a है, तो ये कितना हो जाएगा, एक बटे में एक प्लस x बटे में a का होल स्क्वायर। और जिसको हमने x माना उसका एक बार और होगा, तो हमने x बटे में a को अब a x माना है तो इसको एक बार और हो जाएगा अवकलन, तो d बटे डी एक्स किसका हो जाएगा, x बटे a का, ठीक है। इसको हम कहते हैं चेन नियम, एक चेन बनती चली जाती है। तो d y by d x कितना हो जाएगा, b बटे में एक प्लस और ये हो जाएगा x बटे में a plus tan inverse x बटे में ए का होल स्क्वायर और यहाँ से ये कितना हो जाएगा? एक बटे में ए प्लस एक बटे में एक प्लस एक्स बटे में ए का होल स्क्वायर और d बटे में डी एक्स बटे में ए का अवकलन कितना होगा? वो भी एक बटे में ए होगा। तो देखिए दोनों में से एक बटा ए कॉमन आ जाएगा तो यानी कि d y by d x किसके बराबर हो जाएगा बताइए? D y by d x बराबर हो जाएगा बी और बटे में क्या है? एक प्लस एक्स बटे में a plus tan inverse x बटे में ए इस पूरे का होल स्क्वायर है यहाँ पर, ठीक है? इस पूरे का ये होल स्क्वायर है और दोनों में से मैं एक बटा ए कॉमन ले लूँगा तो अंदर कितना बचेगा? एक प्लस ये कितना हो जाएगा? एक बटे में, अगर मैं यहाँ से इसको ये भी लिख सकता हूँ, एक प्लस एक्स स्क्वायर बटे में ए स्क्वायर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है? तो ये कितना हो जाएगा? D y by d x बराबर हो जाएगा आपका बी बटे में ए, ठीक है? गुणा एक बटे में एक प्लस ये हो जाएगा आपका x बटे में a plus tan inverse x बटे में ए, ठीक है, इस पूरे का होल स्क्वायर। और अगर मैं यहाँ नीचे एलसीएम ले लूँ ए स्क्वायर, तो वह ए स्क्वायर एलसीएम लेके पलट के ऊपर पहुँच जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा? एक प्लस ए स्क्वायर बटे में a square plus x square, ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास d y by d x कितना आ जाएगा यहाँ से, ये आ जाएगा बी बटे में ए गुणा एक बटे में कितना हो जाएगा ये एक प्लस एक्स बटे में a plus tan inverse x बटे में ए इस पूरे का होल स्क्वायर, और ये हो जाएगा आपका यहाँ से x square plus a square plus a square LCM लेंगे तो, और बटे में क्या आएगा x square plus a square, ठीक है, ये आ जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, अब यहाँ से ये d y by d x का मान बराबर हो जाएगा बी बटे में ए। देखिए ये सवाल जो है कठिन नहीं है, बस ये थोड़ा सा बड़ा है, लिखने में थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन है आसानी। तो x बटे में a प्लस कितना हो जाएगा टेन इनवर्स, ये तो ऐसे का ऐसे ही चल रहा है तब से, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस दो ए स्क्वायर, और बटे में कितना आ जाएगा, बटे में आ जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस का ए स्क्वायर, ठीक है। तो फाइनली जो हमारा d y by d x होगा उसको हम क्या लिख सकते हैं, उसको हम लिख सकते हैं बी एक्स स्क्वायर प्लस दो ए स्क्वायर और बटे में a x square plus a square और गुणा में एक बटे में कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका यहाँ से ब्रैकेट लगा देते हैं एक प्लस कितना हो जाएगा? X बटे में a plus tan inverse x बटे में a, ठीक है? इस पूरे का क्या है? होल स्क्वायर है, ठीक है? तो ये हो जाएगा आपका उत्तर पहले का। अब हम ज्ञात करते हैं दूसरा। दूसरा क्या है? साइन इनवर्स एक्स का whole square minus cos inverse x का होल स्क्वायर। तो सबसे पहले तो हम इसे y मान लेते हैं। तो देखिए दूसरे में कैसे करेंगे? दूसरे पार्ट में y बराबर हम मान लेंगे साइन इनवर्स x का whole square minus cos inverse x का होल स्क्वायर, इसको हम y y मान लेंगे, ठीक है। अब देखिए ऐसा करने से हमें क्या मिलेगा? ऐसा करने से हमें ये मिलेगा कि देखिए y बराबर क्या हो जाएगा, आपने एक सूत्र पढ़ा है a square minus b square का, तो उसको हम क्या लिख सकते हैं, a प्लस बी गुणा में a माइनस बी लिख सकते हैं। तो यहाँ से इसको भी हम क्या लगा सकते हैं, sine inverse x plus cos inverse x, एक तो ये हो जाएगा, और एक क्या हो जाएगा, sine inverse x minus cos inverse x हो जाएगा ये। और आपको एक सूत्र और पता है कि sine inverse x plus cos inverse x, इस दोनों का जोड़ का मान कितना होता है, पाई बटे दो होता है। तो y बराबर इसकी पूरे की जगह पे हम क्या रख सकते हैं, पाई बटे दो रख सकते हैं, गुणा में कितना है हमारे पास, sine inverse x minus cos inverse x, ठीक है। अब इसका हमें अवकलन करना है तो अवकलन कर देते हैं, तो क्या आ जाएगा, d y by d x बराबर पाई बटे दो का तो होगा नहीं, वो तो कांस्टेंट है। साइन इनवर्स एक्स का अवकलन क्या होता है, एक बटे में अंडर रूट के अंदर एक माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस कॉस इनवर्स एक्स का अवकलन होता है माइनस का एक बटे में अंडर रूट के अंदर एक माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। सिर्फ इसमें माइनस का अंतर होता है, तो ये कितना हो जाएगा, पाई बटे में दो। देखिए ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा, दो बटे में अंडर रूट के अंदर एक माइनस एक्स स्क्वायर, दोनों जुड़ जाएंगे ना, ठीक है। अब d y by d x किसके बराबर हो जाएगा, दो से दो कट जाएगा, तो ये हमारा d y by d x जो है ये बराबर हो जाएगा पाई और बटे में अंडर रूट के अंदर वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये हमारा उत्तर होगा। तो इस तरह से सरल करके बता देंगे।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।